भरुच एक एतिहासिक नगर छे अने काशी पची नू बीजु आ पौराणिक शहर छे भरुच मा आवेला फूर्जा बंदर भारत नू एक मुख्य बंदर हतु अहींती कपास अने मरी मसालानों मुख्य व्यापार थतो हतो व्यापार ना कारणे अंगरेजोनू डच सामराज्य नी समरुद्धी माटे ओडखातु हतु जर जानी ती डच फेमेली मां कोईनू मृत्यो पामे त्यारे एमने एमनी कोई खास जग्याए दफनावा मावता अने त्यां तेमना खास डच सिमेट्री के पार्क बनावी तेमनी कबरों बनावा मावती अने आएक एतिहासिक हिस्ट्री छे आ डच कब्रिस्तान ना एतिहास आजे पण इमना स्टेच्यू पर कोत्रेला नजर मा आवे चे भरुच नी आ डच कब्रिस्तान जे एमनी सम्रुधी बतावी रह्यू छे तेनी हवे तंत्रा तरफ थी कोई कारजी लेवामा आउती नती अने जे पहला 22 जिटली हती ते हवे मात्रा 4 थी 5 अच छे अने गंदकी अने ज़ाडी जाकरामा छे तंत्रा आ विशे तेनु ध्यान दोरी तेनी केडवनी करे तेवी लोक मांग उभी थाई छे भरुच एक प्राचीन नगर नी साते साते एक एकु एतिहासिक नगर छे के जनी जो नगर व्यवस्तानी वाद करे तो ए सौती जुनी नगर व्यवस्ता रे जे लक्ष्मी जी वस्तावे नुँ परन्तु त्यार बाद त्या नागरी को एक ला वस्ता नहीं त्या एक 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 सिविलाइजेशन स्थाई ना थाई एक आसी पचीन विजु एतिहासिक नगर बनु ब्रुघुरुशी एया नगर वस्तावे तो हीडिंबाने दिक्री वा आपड माते प्रख्यात थे त्यारे बरुच ना बंदर नो उप्योग अईयानी गणिपती वस्तों ने आयात निकास मा थतो अन्ने एक आरण बन्यू के बरुच मा बहरनी जे प्रजातियों हती विदेशी प्रजातियों ये आकर शाई पची ए डच होई पोटुगीज पडन आ मार्थी आप्या अवे भारत भरुच मा जेरे अंग्रेजों नो प्रथम वक्त भरुच मा प्रयान जारे थे जारे शारे शते शोने बोतीरनी साल मा बरुचना छिलण डेविड वेडन बर्न नी याद मा एक कबर बनावा मा आवी जिमा ब्रिटिस ब्रिगेडियर डेविड वेडन बर्न नी आगेवानी मा आवेलू लशकर भरुच ना बंदरे पहुचता नवाबे कोट ना धर्वाजा बंद करावी दी था बाद फूर्जा नजिक ना टेकरा पर आवेला टावर पासे ना बूरज पर थी पोता ना लशकर मार्फते तोप गोडा नो मारो शरू करिवी तो हतो आ लड़ाई मा वेडन बर्न नी आगेवानी मा अंग्रेज लशकर मार्फते तोप गोडा नो मारो शरू करी कोट नी लागो लग आवी पहुच जा हता आ स परी मुंबई ब्रिटिश सरकारे नवा ब्रिगेडियर साथे आवी ने लड़वानू जारी राखियो हतो। जे मां लेफटनेंट कर्नल चौकबन तथा ब्यूवर नी आगेवानी मां ब्रिटिश लशकरे भरुच नों कब्जो मेडवयो हतो। आ युधमा नवा मौजुज खान हारी गया बाद भरुच छोडी ने देहवान मुका में कोडी ठाको राजा जालम सिंग ने त्यां आश्रेली थो हतो। त्यां तेत बिमार पड़ता 42 वर्शनी वए तेमनू अवसान थायू हतो। भरुच मां अंग्रेजुएक अबजो जमाविया बाद ब्रिगेडियर डेविड वेडबन नी याद मां अंग्रेज सरकारे टावर पासे आवेली सिवेल होस्पिटल नी बाजुमां तेकरा पर तेनी कबर बनावडावी तेना घोडा साथेच दफन करायू हतो। तेनी पन जाणमणी वगर खास्ता हालत थाई जवा पामी चा। प्रेडियन नी लीडर्शिप मां खोई एक मोकले छे तो एज वेड़न बन नी याद मां अंग्रे जोए ए नाडाकार जे गोडा नी नाड होई ए प्रकार नूँ एक इमारत चनी लाल इंटो नू आरोस पहर पर एगोडा आन साथे-साथे वेड़न बन नी शौरे नी एनु एक विजू कारण छे कि भरुच मां मराठा सामराज्यन नू स्थापत्य मां छे पोट्टुगीस, डज, अंग्रेज्यन नू सामराज्य नू स्थापत्य शे बदू आजे पण हयाद छे अने जाणावनी थवी जोई ए साथे-साथे भरुच नो जे साहित्तिक अने स संगीत नो वार्षो चे एपन जडवा आओ जुई ए लेक अपीर छे तंत्रने के भरुच नी आजे एत्यासिक प्रोहर चे एने साच्वीर